हेलो एवरिवान राधे राधे आज हम ये सुन्दर सा तोरन बनाएंगे यहां पर हमें 31 चेन बनाना है थाटीवन चेन बनाने के बाद हम फोर चेन को स्किप करेंगे और जो फिफ्ट नमबर की चेन है यहां पर हम एक डबल क्रोशेद बनाएंगे एक चेन लेंगे एक चेन को स्किप करेंगे और इसके अगले वाली चेन में हम एक डबल क्रोशेद बनाएंगे मिल Koh यह एक चैन लेंगे फिर से हम एक चैन स्किप करेंगे अगली वाली चैन में एक double crochet बनाऊंगे हम ऐसे ही यह chain पूरी complete करेंगे एक chain लेंगे एक chain को skipping करेंगे और नेक्स्ट वढ़ी chain में हम एक double crochet बनाऊंगे ऐसे ही repeat करते वे जाना है फर्स्ट रो कम्पिट होने के बाद हम सेकेंड रो में चार्चेन लेंगे यहां हमें सुरुवा चार्चेन से ही करना है टर्न करेंगे यहां पर हमें होल में एक डबल क्रोशेद बनाना है एक चेन लेंगे नेक्स्ट होल में हम एक डबल क्रोशेद बनाएंगे हम पूरी रो ऐसे ही कम्पिट करेंगे एक चेन लेंगे और होल में एक डबल क्रोशेद बनाते वे जाएंगे बीज में एक एक चेन लेते वे जाएंगे पूरी रो ऐसे ही repeat करते वे जाएंगे थर्ड रो में हम चार चेन लेंगे टार्ण करेंगे हूल में हम एक डबल क्रोशेद बनाएंगे एक चेन लेंगे next hole में हम एक double crochet बनाएंगे ऐसे ही हम पूरी row complete करेंगे ऐसे ही हमें row complete करना है आपको जितना लंबा टोरन पट्टी का साइज रखना है आप उतना लंबा रख सकते हैं यह मैंने अपने डोर के साइब से तोरन पट्टी ready कर ली है आपको जितना लंबा चाहिए आप आपके साइब से complete कर सकते हैं यहाँ पर हमें पान का पत्ता लगेगा तो पान के पत्ते मैंने 4 बनाएं अपने तोरन के साइब से इसकी लिंक मैंने description box में देखे रखी है आप वहाँ पर जाके बना सकते हैं इसके बाद हमें colors लगेंगे यहाँ पर मैंने मोटी लगाए हैं तो आप भी आपके साब से decorate कर सकते हैं बीच में स्वस्तिक भी बना सकते हैं यहाँ पर मैंने colors पाज बनाए हैं अपने टौरन के साब से इसकी लिंक भी मैंने description box में देखे रखी हैं वहाँ पर जाके आप बना सकते हैं इसके बाद मैंने गनेजी बनाए हैं तो गनेजी मेंने 4 बनाए हैं लीफ जितनी लीफ होगी उतने ही गनपतिजी बनाने हैं तो इसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखे रखी है पहले आप तौरण पत्टी को पूरा सीधा कर लेंगे सबसे पहले हम तौरण पत्टी के उपर कलश लगाएंगे जिस तरह से मैं वीडियो में दिखा रही हूँ वेसे ही हमें कलश रखना है और सुई धागे से सिल लेना है लीफ को अच्छे से सेट करेंगे और सुई धागे से सिल लेंगे उसके बाद हमें लीफ लगाना है पान पत्ता लगाना है यहां पर हम अंदर डाल के पान पत्ते को उपर से सिलाई लगाएंगे येलो कलर के धागे से एक बार हम कलस लगाएंगे और एक बार हम पान पत्ता लगाएंगे फिर से हम कलस लगाएंगे यहां पर मैं आपको पांध पता सिल के बताऊंगी आपको कैसे सिलना है जिस कदर के आपकी तोरन पट्टी है उसी कलर से हम लीफ को सिलेंगे क्यानी डपकी ऑगे खुटी है कर दो दो अॉण कर दोगए रही है झाल कर दो दो सिलना है कर दो दो भलोगए वन जो कर दो बताशने है उना है कि उना है कि यहां पर मैंने कलर श्राइब कलरस्ट की जो लीफ है उसको पान की पत्य से आपको श्टिच कर लेना है यह तोरण इतना भी बहुत सुन्दर लगता है आप यह तोरण इतना भी बना के डोर में लगा सकते हैं इसके बाद हम Leaf के उपर गनपती जी लगाएंगे गनेज जी को भी हम सिल लेंगे सुईठागे से सून्ट को भी हमे इस तरह से सिल लेना है गनेज जी की सून्ट आप ऐसे भी रख सकते हैं ऐसे ही Face के उपर से आपको Stitch करना है गनेजी को भी मैंने स्टिच कर लिया है हमारा तोरन बनके रेडी है कैसा लगा आपको ये तोरन तो कैसे लगते हैं आपको मेरे वीडियो कॉमेंट करके जरूर बताईए चैनल को सब्सक्राइब भी करिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में झालने स्टिच कर दो मिलते हैं के लग खनापको भी में जर कि अपको करें तो भी मैं